Hello friends, welcome to Jatin Medical And Nursing Academy. Myself R D Choudhary, nursing officer AIIMS. आज अपन बात करेंगे NORCET AIIMS की स्पेशल क्लास के बारे में। अपन स्पेशल क्लास के अंदर जो अभी NORCET की एग्जाम होने वाली है, इसके लिए ऑपरेशन थिएटर से रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट के बारे में डिस्कस कर रहे थे, जिसका part one, part two and part three पहले डिस्कस कर चुके हैं। अब अपन पार्ट फोर डिस्कस करेंगे। इससे पहले अपन सिक्सटी क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। इस वीडियो के अंदर अपन ट्वेंटी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। इसके बाद पार्ट फाइव भी बनाएंगे, जिसके बाद अपने हंड्रेड क्वेश्चन हो जाएंगे ऑपरेशन थिएटर से रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट के, जिसके अंदर ऑलमोस्ट सारा कुछ कवर हो जाता है। ये सभी क्वेश्चंस वो क्वेश्चन है जो प्रीवियस किसी न किसी एग्जाम के अंदर आए हुए हैं, तो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं question number one, mechanical CPR machine. यहां आपको डायग्राम के अंदर जो दिखाई दे रहा है ये क्या है, ये मैकेनिकल सीपीआर मशीन है। इसके अंदर जब पेशेंट को सीपीआर देना होता है तो उसके लिए मशीन से ही सीपीआर दे दिया जाता है, जिसके लिए किसी इंडिविजुअल पर्सन की जरूरत नहीं होती है। इस तरीके से भी काफी बार एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। वैसे इसके यूजेज की कंप्लीट अपन बात करें तो मैकेनिकल कार्डियो पल्मोनरी रेसुसिटेशन यानी CPR device tool to provide consistent chest compression during treatment for cardiac arrest. यदि कोई पेशेंट को कार्डियक अरेस्ट हो जाता है तो उस दौरान सीपीआर देने के लिए इस डिवाइस का, इस टूल का यूज किया जाता है, यानी एक तरह से चेस्ट को कंप्रेशन के लिए काम आती है। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number two, peritoneal dialysis machine, जिसको अपन पीडी मशीन भी बोलते हैं, यानी पेरिटोनियल डायलिसिस मशीन है ये। इस डायग्राम के अंदर दिखाई दे रहा है आपको, ये पेरिटोनियल डायलिसिस मशीन है। इसके यूजेस की बात करें तो ये बॉडी से पेरिटोनियल जो मेम्ब्रेन होती है उससे जो डायलिसेट फ्लूइड होता है उसको फिल्टर के थ्रू उस मेम्ब्रेन से क्लियर करवाती है या फिर क्लीन करवाती है ब्लड को। ओके फ्रेंड्स, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। क्वेश्चन नंबर थ्री, यहां जो आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है ये भी एग्जाम के अंदर आया हुआ है। स्किन पंच बायोप्सी टूल बोलते हैं इसको। स्किन से पंच बायोप्सी लेने के लिए इस टूल का यूज किया जाता है। A hollow circular scalpel is used to cut into a lesion on this skin. Skin के ऊपर एक सर्कुलर यानी सर्कुलर एरिया के अंदर, एक गोलाकार एरिया के अंदर जो होलो ये टूल है, इससे वहां पे कट लगा के एक सैंपल कलेक्ट किया जाता है जिसको बायोप्सी के लिए भेजा जाता है। Instrument is turned clockwise and counter clockwise to cut down about four mm to layer of fatty tissue below dermis. इससे क्या करते हैं, डर्मिस के जस्ट नीचे फैटी टिश्यू का सैंपल कलेक्ट करते हैं और जो ये आपको टूल दिखाई दे रहा है, इस टूल से चार एम एम का सैंपल कलेक्ट किया जा सकता है। इसको पहले क्लॉकवाइज राउंड, राउंडली घुमाते हैं, फिर उसके बाद एंटी क्लॉकवाइज इस तरीके से घुमा के, यानी एक तरह से क्लॉकवाइज एक साइड में टर्न किया जाता है, उसके बाद काउंटर क्लॉकवाइज उसको टर्न किया जाता है, जिसके बाद उससे फोर एम एम का स्किन का एक ग्राफ्ट आ जाता है, एक बायोप्सी मिल जाती है।
A small sample of tissue is remove to be checked under microscope. और उसके बाद उस सैंपल का जो टिश्यू का जो सैंपल होता है उसको माइक्रोस्कोप के अंडर चेक करते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर, क्वेश्चन नंबर फोर। यहां जो आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है यह है ट्रोकर। ओके फ्रेंड्स, ट्रोकर है ये, इसके यूजेज की अपन बात करते हैं। Trocar are sharp pointed surgical instrument. Sharp यानी बहुत नुकीला और पॉइंटेड सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट है। Okay friends, used with cannula to puncture a body cavity and to provide intra abdominal access. इससे क्या करते हैं, बॉडी कैविटी के अंदर कैनुला को प्रोवाइड करवाने के लिए एक तरह से बॉडी कैविटी को पंक्चर किया जाता है। जैसे इंट्रा एब्डोमिनल असेस करना होता है कुछ, तो उस लिए वहां पे इसे पंक्चर कराया जाता है। एक तरीके से ये किसी कैनुला को अंदर एंटर करने के लिए स्पेस प्रोवाइड करता है। ओके फ्रेंड्स, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर, क्वेश्चन नंबर फाइव, ट्राउजू डायलेटर। यहाँ पे आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है, ये क्या है, ट्राउजू डायलेटर है। ट्राउजू डायलेटर के यूजेज की अपन बात करें तो Trousseau dilator invented an instrument designed to dilate the incision into the airway to allow easier passage of a tracheostomy tube. ये ट्राउजू डायलेटर है, नाम से पता चल रहा है कि एक तरह से डायलेटर है। ये किसी भी प्रकार के स्किन के इंसिजन के ऊपर उस स्किन का जो पार्ट होता है उसको डायलेट किया जाता है, उस होल को डायलेट किया जाता है एक स्मॉल इंसिजन के बाद। जैसे अपन ट्रेकोस्टमी ट्यूब किसी को इंसर्ट करना होता है तो वहां पे इजीली ट्रेकोस्टमी ट्यूब उस एयरवे के अंदर चली जाए, इसलिए वहां का जो होल होता है जिसके अंदर अपन ने इंसिजन लगाया है उस होल को डायलेट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो इसका नाम है ट्राउजू डायलेटर। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर, क्वेश्चन नंबर सिक्स, टी ट्यूब। यहां आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है, यह है टी ट्यूब, यह भी एग्जाम में पूछा गया है। इसके यूजेस की अपन बात करें तो T tube is draining tube, एक तरीके से ड्रेन करने के काम में आती है। कहां से? कॉमन बाइल डक्ट से। जो सीबीडी होती है, कॉमन बाइल डक्ट होता है, कॉमन बाइल डक्ट से सीबीडी हो जाती है, तो सीबीडी के बाद वहां से जो बाइल होता है उसको एक्सप्लोर करने के लिए इसका यूज होता है सुप्राड्यूडेनल कोलेडोकोटोमी के अंदर। यानी जब सीबीडी होती है, कॉमन बाइल डक्ट की सर्जरी होती है, तो उसके बाद जब तक उसकी हीलिंग नहीं होती है तब तक वहां से बाइल को ड्रेन करने के लिए टी ट्यूब का यूज किया जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सेवन। ये भी वैसे एग्जाम के अंदर आया हुआ है, इसको बोलते हैं वीडियो लेरिंगोस्कोप। वैसे लेरिंगोस्कोप है बट इसके अंदर स्क्रीन लगी होती है जिसके ऊपर जो अंदर का जो लेरिंग्स होता है, जो लेरिंग्स की इंटरनल स्ट्रक्चर होती है वो उसको अपन यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं और इजीली इसको अंदर इंसर्ट कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो ये है video laryngoscope, improve laryngeal visualisation. जो लेरिंग्स का जो विजुअलाइजेशन है उसको अच्छे तरीके से इससे कर सकते हैं, जिसके बाद अपन एयरवे के अंदर आसानी से वहां पे ट्यूब इंसर्ट कर सकते हैं। तो improve laryngeal visualisation because eye and airway need not be lined up in direct laryngoscopy.
यदि अपन डायरेक्ट लेरिंगोस्कोपी करते हैं या फिर लेरिंगोस्कोप अंदर इंसर्ट करते हैं तो उस कंडीशन में जो एयरवे है, एयरवे और आई के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं हो पाता है, इसलिए उसको विजुअलाइज नहीं कर पाते हैं, इसलिए वहां पे वीडियो लेरिंगोस्कोप का यूज किया जाता है। लेस फोर्स लगाना पड़ता है, जो नॉर्मल लेरिंगोस्कोप होता है उसके अंदर ज्यादा फोर्स लगाना पड़ता है, बट उसके कंपैरिजन में वीडियो लेरिंगोस्कोप से वहां पे लेस फोर्स लगाना पड़ता है। Use then during direct laryngoscopy. Okay friends, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, एन्यूरिज्म नीडल। यहाँ पे जो डायग्राम दिखाई दे रहा है यह है aneurysm needle, a sharp instrument use for suturing, for puncturing और for guiding of ligatures and aneurysm needle is blunt pointed. यहाँ पे आपको जो नीडल दिखाई दे रही है ये ब्लंट पॉइंटेड होती है, यानी पॉइंटेड होती है एक ही जगह, बट शार्प भी होती है बट ब्लंट होती है आगे से, क्योंकि यहाँ पे इसको राउंड शेप के अंदर घुमाया होता है। कर्वर्ड नीडल होती है और आई एट द पॉइंट, और जो इसकी एक तरह से आई टाइप के अंदर पॉइंट बनाती है, ये पंक्चरी के अंदर भी यूज आती है, सुचरिंग के अंदर भी यूज आती है, तो इसको अपन बोलते हैं एन्यूरिज्म नीडल। ये भी एग्जाम के अंदर पूछा गया है पहले। अब अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है बेयर हगर। यहां आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है, इसके जो लोअर बॉडी के ऊपर जो लगा हुआ है इस पार्ट को अपन बोलते हैं बेयर हगर। वैसे एक अलग तरह की जो मशीन से ऑपरेट होता है, the Bair Hugger normothermia system is forced air warming और FAW system designed to prevent hypothermia. यदि किसी पेशेंट को हाइपोथर्मिया हो रहा है या फिर होने वाला है या फिर होने से प्रिवेंट करना है, तो उस कंडीशन में अपन बेयर हगर सिस्टम को काम में लेते हैं। ये नॉर्मोथर्मिया सिस्टम कहलाता है एक तरीके से, यानी बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए होता है। इसके अंदर फोर्सफुली वार्म एयर प्रोवाइड की जाती है, जिसके कारण से बॉडी हाइपोथर्मिया में नहीं जा पाती है। Keep patient at normal core body temperature, इस मशीन की सहायता से बॉडी का normal core body temperature maintain रखा जाता है during all three phase of orthopaedic surgery, pre operative, intra operative and post operative. जब किसी पेशेंट की ऑर्थोपेडिक सर्जरी होती है तो ऑर्थोपेडिक सर्जरी के दौरान पेशेंट हाइपोथर्मिया कोज होने के ज्यादा चांसेस रहते हैं, इसलिए वहां पे इसको यूज करके normal core body temperature maintain किया जाता है, प्री ऑपरेटिव यानी ऑपरेशन से पहले भी और ऑपरेशन के दौरान भी और ऑपरेशन के बाद भी यानी पोस्ट ऑपरेटिवली भी। ओके फ्रेंड्स, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। क्वेश्चन नंबर टेन, यहाँ पे आपको जो डायग्राम दिखाई दे रहा है इसके अंदर एक बैलून लाइक स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रही है। ये क्या है? ये है बेकरी बैलून। ये भी एग्जाम के अंदर पूछा गया है। ये गायनेकोलॉजी का इंस्ट्रूमेंट है एक तरीके से। तो Bakri balloon is used for temporary control और रिडक्शन ऑफ पोस्टपार्टम हेमरेज, यानी पीपीएच को कंट्रोल करने के लिए इसका यूज किया जाता है। इसको बेकरी बैलून बोलते हैं।
When conservative management of uterine bleeding, यदि किसी पेशेंट को यूट्राइन ब्लीडिंग हो रही है तो उसका कंजर्वेटिव मैनेजमेंट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। पोस्टपार्टम हेमरेज हो रहा है तो उसको रिडक्शन करने के लिए इसका यूज किया जाता है। टेम्परेरी ब्लीडिंग को कंट्रोल करने के लिए काम में लिया जाता है। यानी जो बैलून है इस बैलून को यूट्रस के अंदर इंसर्ट कर दिया जाता है और उसके बाद इसके अंदर एयर भर दी जाती है, जिससे यूट्रस की जो इनर वाल होती है वहां पे कंप्रेशन होता है इससे, और कंप्रेशन से वहां पे ब्लीडिंग रुक जाती है। ओके फ्रेंड्स, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 11, bandage scissor Lister. यहां आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है, ये वैसे सीजर लाइक स्ट्रक्चर है, बट इसको बोलते हैं बैंडेज सीजर लिस्टर, क्योंकि सीजर के कंपैरिजन में थोड़ी सी डिफरेंट है। ये सीजर होती है वो आगे से स्ट्रेट होती है, नॉर्मल सीजर, बट जो ये है इसके अंदर एक कर्व है, सेंटर से एक कर्व हुआ हुआ है इसके अंदर, तो इसको अपन बोलते हैं बैंडेज सीजर लिस्टर। एक तरीके से स्पेशल डिजाइन किया हुआ है इसको। Lister bandage scissor are used for dressing drapes, वैसे ड्रेसिंग के लिए इसका मोस्टली यूज होता है। The blunt tip of scissor help to lift the bandage from skin safely for easy dressing and safe bandage removal. इस डायग्राम में आपको दिखाई देगा कि जो सीजर की आगे की दो टिप है, इनमें से जो नीचे वाली टिप है वो ब्लंट है और जो ऊपर वाली टिप है वो शार्प है। जो ब्लंट वाली टिप है ये क्या करती है, जब स्किन के ऊपर बैंडेज होती है तो उस बैंडेज को लिफ्ट करने के लिए, उठाने के लिए काम में आती है। अदरवाइज अपन शार्प होगा तो शार्प से वहां पे इंजरी हो सकती है, इसलिए जो यहाँ पे ब्लंट वाला पार्ट है वो उस ड्रेप करने के लिए या फिर उसको उठाने के लिए काम में लिया जाता है। तो एक तरीके से स्पेशल रूप से डिजाइन किया गया है ड्रेसिंग के लिए इसको। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। अपना नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 12 है। अब अपन देखेंगे क्वेश्चन नंबर 12 है, बोन चेसिल्स। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है एक तरीके से, ये कोई कारपेंटर का इंस्ट्रूमेंट नहीं है, लाइक उसी तरीके से दिखाई दे रहा है, बट ये क्या है, इसको अपन बोलते हैं बोन चेसिल्स। ऑर्थोपेडिक्स के अंदर इसका यूज होता है mainly. Bone chisels are used in orthopaedic procedure to remove और रिसेप्स बोन। बोन के, बोन को रिमूव करने के लिए मोस्टली इसका यूज किया जाता है, यानी बोन को रिमूव करने के लिए, तोड़ने के लिए एक तरीके से बोन चेसिल्स है, एक तरीके से कारपेंटर्स जो इंस्ट्रूमेंट यूज में लेते हैं उस तरीके का दिखाई दे रहा है। हेवी इंस्ट्रूमेंट होता है एक तरीके से ये, बट और ऑर्थोपेडिक सर्जरी के अंदर मोस्टली यूज किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। अपना नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 है ऑब्स्टेट्रिकल ब्रीच हुक। यह आपको जो डायग्राम दिखाई दे रहा है ये भी वैसे ऑब्स्टेट्रिक के अंदर ज्यादा यूज होता है, इसीलिए इसको ऑब्स्टेट्रिकल ब्रीच हुक बोलते हैं।
नॉर्मली वैसे जो ब्रीच डिलीवरी होती है, ब्रीच डिलीवरी को करवाने के लिए इसका यूज किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, यदि इसके कंप्लीट यूजेज की अपन बात करें, इन डिफिकल्ट केसेज, जब ब्रीच डिलीवरी का या फिर डिलीवरी या लेबर के दौरान कोई डिफिकल्ट केसेज हो, extraction of head of और trunk utilise the blunt hook inserted around the neck और अंडर द शोल्डर रेस्पेक्टिवली। जब डिफिकल्ट लेबर होती है तो उस दौरान, जब ब्रीच डिलीवरी के दौरान वहां पे जो इसका हुक है, इस हुक को जो फीटस की नेक होती है उसके अराउंड वहां पे अंदर इंसर्ट किया जाता है शोल्डर के साथ में। Okay friends, they were also used to alter the position of fetus as well as to hasten the delivery of breech. और उसकी नेक के अंदर इसको इंसर्ट करके, शोल्डर के डाउन के अंदर इंसर्ट करके वहां से उसकी पोजीशन चेंज की जाती है। और पोजीशन चेंज होने के कारण से जो ब्रीच पोजीशन के अंदर था वो नॉर्मल पोजीशन में होने के कारण से इजीली वहां पे डिलीवरी हो जाती है। ओके फ्रेंड्स, तो ये ब्रीच हुक इसका नाम ही इसलिए दिया गया है कि ब्रीच डिलीवरी के अंदर काम आता है और ऑब्स्टेट्रिकल्स यानी ऑब्स्टेट्रिक्स के अंदर ही इसका यूज होता है। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। यहां आपको जो डायग्राम दिखाई दिया है ये वैसे तो नॉर्मल क्वेश्चन है, काफी बार बहुत सारी एग्जाम्स के अंदर पूछा गया है, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। इसका नाम होता है बीपी हैंडल। ओके फ्रेंड्स, ये क्या है? ये बीपी हैंडल है। वैसे जो सर्जिकल ब्लेड होती है, जो सर्जिकल ब्लेड होती है उसका हैंडल है ये। जो सर्जिकल ब्लेड होती है वो इसके ऊपर अटैच की जाती है। This is reusable flat handle. Reusable यानी बार बार इसको यूज किया जा सकता है। Intended for combined use with surgical blade of varying shape and size. जो अलग अलग साइज की अपन ने प्रीवियस वीडियो के अंदर देखा था कि जो सर्जिकल ब्लेड होती है उस वो अलग अलग नंबर की होती है, अलग अलग शेप की होती है। जैसे जैसे उसके नंबर होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, उसी के अकॉर्डिंग उसकी शेप भी डिफरेंट होती है। बट वो सभी शेप की जो सर्जिकल ब्लेड होती है वो इसके अंदर इंसर्ट की जा सकती है या इसके साथ अटैच की जा सकती है, और इसके साथ अटैच करने के बाद इससे यूज किया जाता है। एक तरीके से सर्जिकल ब्लेड का हैंडल है ये। ओके फ्रेंड्स, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। यहाँ पे जो डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है ये है कोलेस्टोमी बैग। ओके फ्रेंड्स, जब किसी पेशेंट की कोलेस्टोमी की जाती है तो उसके बाद जो कोलेस्टोमी के अंदर जो जितना भी फ्लूइड्स होता है उसको ड्रेन करने के लिए इस बैग का यूज किया जाता है। एक तरीके से आर्टिफिशियल स्टोमा क्रिएट किया जाता है सर्जन के द्वारा, और उस आर्टिफिशियल जो स्टोमा होता है उस स्टोमा से जो कोलोन होता है, कोलोन का जितना भी फ्लूइड होता है उसको बाहर ड्रेन किया जाता है। बट उसको ड्रेन करने के लिए एक पाउच होता है, उस पाउच को अपन बोलते हैं कोलेस्टोमी बैग। और जो स्टोमा क्रिएट किया जाता है उस स्टोमा को अपन बोलते हैं कोलेस्टोमी। और कोलेस्टोमी इसलिए बोला जाता है कि वो कोलोन के अंदर स्टोमा क्रिएट किया गया है। अब इसका अपन कंप्लीटली या थ्योरेटिकल थोड़ा सा देख लेते हैं। During a colostomy surgeon divert one end of large intestine into a visible opening known as stoma on the patient abdomen. Patient के एब्डोमेन के ऊपर जो कोलोन होता है, जो लार्ज इंटेस्टाइन होती है, उस लार्ज इंटेस्टाइन का एक पार्ट एब्डोमेन से बाहर विजिबल ओपनिंग के साथ उसको डाइवर्ट कर दिया जाता है। ए स्मॉल पाउच, जो ये कोलेस्टोमी बैग है इसको बोलते हैं स्मॉल पाउच, और जिसको अपन कोलेस्टोमी बैग भी बोलते हैं, is then placed over the stoma to collect waste product that would normally pass through a person rectum and anus. जो रेक्टम और एनस के थ्रू जो फ्लूइड पास करते हैं हर बार, उस फ्लूइड को स्टोमा के थ्रू डाइवर्ट करके बाहर निकाला जाता है और इस पाउच के अंदर उसको कलेक्ट किया जाता है। एक तरीके से वो वेस्ट प्रोडक्ट होता है और इस पाउच के अंदर उसको कलेक्ट किया जाता है। यानी इसकी इस तरीके से एक शेप बनी होती है कि स्टोमा के ऊपर ये वहां पे इसको चिपका दिया जाता है और अटैच कर दिया जाता है। उसके बाद में इसी के अंदर वो ड्रेन होता है और इस पाउच के जस्ट नीचे वाली साइड में एक ओपनिंग होती है जिसको उस ओपनिंग को खोल के बार बार इसे क्लियर कर लिया जाता है, यानी निकाल लिया जाता है। जितनी बार ये भरता है तो उसके बाद इसको खाली किया जाता है, ना कि इस पाउच को हटा के फेंक दिया जाता है। बट जब ये खराब हो जाता है तीन से चार दिन बाद तो इसको रिप्लेस कर दिया जाता है। ओके फ्रेंड्स, वैसे ये भी काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो जोधपुर Aiims ने भी पिछली बार पूछा था, कॉम्बी ट्यूब। ये कॉम्बी ट्यूब है जिसको अपन इसोफेजियल ट्रेकियल एयरवे भी बोलते हैं या फिर oesophageal tracheal double lumen airway भी बोलते हैं। यानी इसको कॉम्बी ट्यूब भी बोला जाता है और इसोफेजियल ट्रेकियल एयरवे डिवाइस भी बोला जाता है और oesophageal tracheal double lumen airway भी बोला जाता है। Is a blind insertion airway device. एक तरीके से ब्लाइंडली इसको इंसर्ट करने के लिए काम में लिया जाता है, जहां पे ईटी ट्यूब वगैरह इंसर्ट नहीं हो पा रही है वहां पे। यूज इन प्री हॉस्पिटल और इमरजेंसी सेटिंग। जब हॉस्पिटल से पहले, प्री हॉस्पिटल यानी हॉस्पिटल में पेशेंट पहुंचने से पहले यदि कोई इमरजेंसी कंडीशन हो या फिर इमरजेंसी सेटिंग के अंदर इसका यूज किया जाता है। It is designed to provide an airway to facilitate the mechanical ventilation of patient in respiratory distress. यदि पेशेंट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो रहा है तो उसको इमरजेंसी के अंदर मैकेनिकल वेंटिलेशन देने के लिए इसका यूज किया जाता है, क्योंकि वहां पे ईटी ट्यूब डालने के लिए टाइम चाहिए या फिर कोई एक्सपर्ट चाहिए और उसकी अनअवेलेबिलिटी होती है, यानी वहां पे अवेलेबल नहीं होता है, तो उस दौरान वहां पे कॉम्बी ट्यूब का यूज किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, वैसे मोस्टली प्रैक्टिस के अंदर इस ट्यूब का यूज बहुत कम होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। यहां पे आपको जो डायग्राम दिखाई दे रहा है वो है सीपेप मास्क। सीपेप क्या होता है? यानी continuous positive airway pressure therapy. CPAP होता है कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, जिसके अंदर कंटिन्यूअसली एयरवे प्रेशर दिया जाता है, इसलिए उसको अपन बोलते हैं continuous positive airway pressure therapy या फिर CPAP therapy. But CPAP therapy देने के लिए जो मास्क होता है जो पेशेंट के माउथ के ऊपर अटैच किया जाता है, उसको अपन यहाँ पे इस डायग्राम में देख रहे हैं। एक तरीके से इसके अंदर एक मशीन का यूज किया जाता है और उसकी हेल्प से कोई भी पर्सन होता है उसको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, जिसको अपन शॉर्ट में बोलते हैं ओएसए, यानी ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया को ट्रीट करने के लिए वहां पे यानी breathe more easily during sleep. Sleep के टाइम यदि ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया होता है किसी पेशेंट को तो उस टाइम इसको अटैच किया जाता है, सीपेप उस पेशेंट को दी जाती है। और इसके कंपैरिजन यदि बीपेप वगैरह की बात करें तो वो सीओपीडी वाले पेशेंट के लिए यूज की जाती है। यदि मोस्टली इसके यूजेज पूछे वन लाइनर के अंदर तो सीपेप के लिए तो अपन बोलेंगे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया ब्रीथ के लिए यूज किया जाता है, और जो बाईपेप होता है वो सीओपीडी वगैरह जैसे पेशेंट होते हैं उनके लिए यूज किया जाता है। A CPAP machine increase air pressure in your throat so they your airway does not collapse when you breathe in. जब स्लीप एपनिया के अंदर क्या होता है, जब पेशेंट सो रहा होता है तब उसके लंग्स कोलैप्स होने का डर होता है, तो इसलिए वहां पे उसके थ्रोट्स के ऊपर ये प्रेशर बना के रखती है, जिसके कारण से उसके लंग्स है, उसका एयरवे है कोलैप्स ना हो। ओके फ्रेंड्स, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। यानी इस मास्क को काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है। एक तरीके से स्पेशल रूप से डिजाइन किया जाता है कि माउथ के ऊपर इस तरीके से पैक हो जाता है कि उसके बाद उसकी जो एयर होती है वो इधर से इधर लीक नहीं हो पाती है। इसके साथ में जो बेल्ट लगा होता है इसको अपने हेड के बैक साइड के अंदर अटैच कर दिया जाता है, इस तरीके से इसको वहां पे टाई कर दिया जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर, क्वेश्चन नंबर 18। यहाँ आपको जो डायग्राम में दिखाई दे रहा है यह है गोज पीस बोल सकते हैं इसको, नॉर्मली हॉस्पिटल में बोलते हैं गोज पीस, बट इसको कंप्लीटली यदि मेडिकल इसका नाम है तो वो है गोज स्पंज। ओके फ्रेंड्स, यदि ऑपरेशन थिएटर के अंदर इसको यूज करते हैं तो वहां पे बोलते हैं सर्जिकल स्पंज, और वैसे वार्ड वगैरह के अंदर ऐसे यूज किया जाता है, या यानी यदि मेडिसिन डिपार्टमेंट में इसका यूज होता है तो वहां बोलते हैं गोज स्पंज, और यदि सर्जिकल डिपार्टमेंट में इसका यूज होता है तो वहां बोलते हैं सर्जिकल स्पंज। बट इसका अपन थोड़ा सा और देखते हैं थ्योरेटिकल पोर्शन, इसका और एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो gauze sponge are disposable medical supply commonly use in medicine and surgery. Surgery के अंदर भी इसका यूज होता है और मेडिसिन के अंदर भी यूज होता है, और डिस्पोजेबल स्पंज होता है एक तरीके से, डिस्पोजेबल यानी एक बार यूज कर लिया उसके बाद फेंक दिया जाता है इसको। They are ordinary made of gauze and are used for absorb blood and other fluids as well as clean wound. किसी भी वुंड वगैरह को क्लीन करने के लिए या फिर ऑपरेशन के टाइम जो ऑपरेटिंग साइट होती है वहां पे ब्लड वगैरह को ऑब्जर्व करने के लिए इसका यूज किया जाता है। When use in surgery they are called surgical sponge. और जब सर्जरी के दौरान इसका यूज किया जाता है तो वहां पे सर्जिकल स्पंज बोलते हैं, क्योंकि सर्जरी के दौरान जो ऑपरेटिंग साइट होती है वहां पे काफी सारा ब्लड होता है, उस ब्लड को इस स्पंज की हेल्प के द्वारा वहां पे जो स्पंज होता है वहां से ब्लड को ये सोख लेता है और उसके बाद इसको फेंक दिया जाता है, जिसके कारण से वो जो साइट होती है वो क्लीन रहती है वहां पे, यानी विजिबल रहती है। अदरवाइज वहां पे खूब सारा ब्लड स्पेल हो जाता है, जिसके कारण से जो ऑपरेटिंग साइट होती है वो वहां पे विजुअलाइज नहीं हो पाती है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको जो डायग्राम दिखाई दे रहा है यह है इथिकॉन पावर्ड स्टेपलर, यानी एक तरीके से इथिकॉन इसका नाम है। पावर्ड स्टेपलर इसलिए बोला जाता है कि ये पावर से चलता है, इसको बोलते हैं इथिकॉन पावर्ड स्टेपलर।
यदि इसके अपन यूजेज की बात करें तो Ethicon circular stapler is designed to promote healing, more tissue control and less tension on anastomosis with distinct audible and tactile feedback during firing. जो पावर्ड स्टेपलर है, यानी इससे एक तरीके से स्किन को स्टेपल करने के काम आता है। वैसे तो ये स्टेपलर है, बट इसकी एक स्पेशल इसकी बात करें अपन तो एक तरीके से ज्यादा हेल्पफुल रहता है, यानी इसके कारण से जो स्टेपल किया जाता है इथिकॉन पावर्ड स्टेपलर से यदि कोई स्टेपल किया जाता है तो वो वहां पे इस तरीके से डिजाइनेटेड होता है कि वहां पे प्रमोट हीलिंग को करता है, यानी वहां पे जो हीलिंग होनी होती है वो जल्दी होती है, क्योंकि वहां पे जो टिश्यू होते हैं उस टिश्यू के ऊपर कंट्रोलिंग प्रेशर कम लगाता है और जो सरफेस टेंशन होती है वो भी बिल्कुल लो रखता है वहां पे, इसलिए वहां पे इसका ज्यादा यूज किया जाता है कि वहां पे जो हीलिंग वगैरह है वो बहुत जल्दी हो जाए। यानी जब स्टेपलर के दौरान जब स्किन को स्टेपल करते हैं वुंड को क्लोज करने के लिए, तो इंसिजन को क्लोज करने के लिए, तो उस कंडीशन में इसका यूज करने से वहां पे जो टिश्यू होते हैं उन पे इंजरी बहुत कम रहती है। ओके फ्रेंड्स, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अपना जो लास्ट क्वेश्चन है वो है डोएंस मायोमा स्क्रू। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं डोएंस मायोमा स्क्रू। क्या है ये? यह है डोएंस मायोमा स्क्रू। यहाँ पे आपको डायग्राम के अंदर दिखाई दे रहा है एक तरह का स्पेशल डिवाइस है ये, इसको बोलते हैं डोएंस मायोमा स्क्रू। ये भी वैसे ऑब्स्टेट्रिक्स के अंदर ज्यादा यूज किया जाता है, ऑब्स गायनिक वाले ज्यादा यूज करते हैं। Doyen myoma screw is specialised gynaecological instrument used for remove myoma from the uterine cavity. Gynaecology के अंदर ज्यादा यूज होता है और एक तरीके से स्पेशल इंस्ट्रूमेंट है, स्क्रू टाइप में होता है वैसे, बट इससे क्या होता है, यूट्राइन कैविटी से जो मायोमा होता है उस मायोमा को रिमूव करने के लिए इसका यूज किया जाता है। It is specially use for small and medium size fibromas. Myoma के साथ ही साथ इसमें फाइब्रोमा को भी इससे रिमूव किया जा सकता है, उसको भी रिमूव करने के लिए ये यूजफुल है। बट वहां पे जो स्मॉल और मीडियम साइज का जो फाइब्रोमा होता है उसके लिए यूजफुल है। यदि कोई लार्ज साइज का फाइब्रोमा है तो उसको रिमूव करने के लिए इसका यूज नहीं किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो ये अपने ट्वेंटी क्वेश्चन हो गए, तो टोटल मिला के अपने एटी क्वेश्चन हो गए हैं। इसके बाद अपन ट्वेंटी क्वेश्चन और डिस्कस करेंगे, जिसके बाद हंड्रेड क्वेश्चन के अंदर जो ICU से रिलेटेड जितने भी इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो ऑलमोस्ट इंस्ट्रूमेंट इसके अंदर कवर हो चुके हैं, क्योंकि एग्जाम में मोस्टली यही पूछे जाते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो यदि आप Jatin medical and nursing academy YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, जिसके कारण से हमारी आगे आने वाली जो भी वीडियो होगी उनका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और इसके साथ ही साथ हमारे व्हाट्सएप नंबर है nine four one three seven two two one two zero, इन नंबर पे अपना नाम और एड्रेस लिख के मैसेज कर सकते हैं, जिसके बाद आपका जो नंबर है वो हमारी व्हाट्सएप ब्रॉडकास्टिंग सर्विस में ऐड कर दिया जाएगा।
यदि आपकी कोई स्पेशल क्वेरी है हमारे चैनल से रिलेटेड तो आप jatin medical nursing academy at the rate Gmail dot com, ये हमारी ईमेल आईडी है, इस पर आप ईमेल भी कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ हमारे फेसबुक पेज को आप ज्वाइन करिए, वहाँ पे फेसबुक पेज को आप लाइक करिए। इसके साथ ही साथ इंस्टाग्राम पे पेज है, वहाँ पे भी हमें फॉलो करिए। जो फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज है वहां पे हम वैकेंसी की इंफॉर्मेशन देते रहते हैं और इसके साथ ही साथ जो क्वेश्चन वगैरह है वो भी शेयर करते रहते हैं। ओके फ्रेंड्स, और जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिए, जिसके कारण से जो भी हमारे वीडियो वगैरह होते हैं इनका जो पीडीएफ्स होती है वो वहां पे हम प्रोवाइड कर देते हैं, जिसके द्वारा आपको काफी हेल्प मिलती है। Okay friends, thank you, bye for now, see you later, bye bye.